देवी सरस्वती को साक्षात विद्या याने ज्ञान की देवता माना जाता है। विद्या प्राप्ती के लिए उसका नमन पूजन करना यह पहली आवशकता है। भगवती सरस्वती अगर प्रसन्न हो तो विद्या की प्राप्ती आसानी से हो सकती है। मा सरस्वती की कुर्पादुरुष्टी बालक पर बनी रहे, तो वो बुद्धिमान बनके पढ़ाई में हमेशा आगे रहेगा। जब शिशु पेट में पलता है, तो शरीर के साथ मन और दिमाग की भी बनने की प्रक्रिया शुरू रहती है। उस समय अगर इस विशेश स्तोत्र का पठन श्रवन किया जाए, उसका संस्कार हो तो शिशु को विशेश गुणवान बुद्धी, अलोकिक प्रग्या और असाधारन प्रतिभा प्राप्त हो सकती है। और इसके लिए गर्व समस्कारों में सरस्वति स्तोत्र का महत्व अनन्य साधारन है। निशेश जाढ्या पहौं नील सरस्वति स्तोत्र यह देवी सरस्वति का एक शक्तिमान स्तोत्र है। महाप्रग्या याने की विशेश प्रकार के आकलन शक्ति निर्मान होने के लिए दिमाग में बुनियादी तैयारी की जाती है। घोर रूपे महारावे सर्वशत्रु भयंकरी भक्ते भ्योवर देदेवी त्राहि माम्शरणा गतम। ओम सुरा सुरार्चिते देवी सिद्ध गंधर वसेविते जाध्य पापहरे देवी त्राहि माम्शरणा गतम। जटा जूट समायुक्ते लोल जिवान्त कारिणी दृत बुद्धि करे देवी त्राहि माम्शरणा गतम। सौम्य क्रोध धरे रूपे चंड रूपे नमोस्तुते सुरुष्टि रूपे नमस्तुप्यम त्राहि माम्शरणा गतम। जडा नाम जडताम हंती भक्ता नाम भक्तवत छला। मूढताम हरमे देवी त्राहि माम्शरणा गतम। रूम रूम कारमये देवी बली हो मप्रिये नमहा। उग्रतारे नमोनित्यम त्राहि माम्शरणा गतम। बुद्धिम देही यशो देही कवित्वं देही देविमे मूढत्वं चहरेर देवी त्राहिमाम शरणागतं। इंद्राधि विलसंदेवे वन्दिते करुणामई तारे ताराधि नाथास्ये त्राहिमाम शरणागतं। अश्टम्याम्चं चतुर्दerntश्याम् नवंयाम्यपठे नरहा, शण्मा सैसिधिमापनोती नात्रकार्या विचार्यणा। मुक्षार्थी लभते मुक्षम धनार्थी लभते धनं, विध्यार्थी लभते विध्यां तरकव्या करणादिकं, इदं स्तोत्रं पठेद्यस्तू सततं शद्धयान वितहा, तस्य शत्रुषयम याती महाप्रध्यां प्रजायते, पीडायां वापि संग्रामे जाड्डे द इति प्रणम्य स्थुत्वाच योनि मुद्राम् प्रधर्शय इति नील सरस्वति स्थोत्रम् संफूर्णम्